नमस्कार स्टूडेंट, मैं हूँ पूजा चौधरी और स्वागत है आपका मेरे channel computer class with extra knowledge में। तो स्टूडेंट, आज की वीडियो में हम फ़ॉन्ट टैग को समझने वाले हैं। फ़ॉन्ट टैग का अपने वेब पेज पर हम किस तरीके से यूज़ करते हैं और फ़ॉन्ट टैग जो है वो होता क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ पर हमने अपने नोटपैड की एक फ़ाइल बना रखी है ऑलरेडी, जिसमें कुछ हमने बेसिक टैग ऑलरेडी लिख रखे हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले ये समझते हैं कि फ़ॉन्ट टैग जो होता है वो हम कब अपने पेज पर यूज़ करते हैं। तो जनरली स्टूडेंट होता क्या है कि फ़ॉन्ट टैग जो है वो बेसिकली आपके टेक्स्ट से रिलेटेड होता है। मतलब फ़ॉन्ट टैग जो होता है वो आपके टेक्स्ट पर काम करता है। तो वहाँ पर हम फ़ॉन्ट टैग यूज़ करते हैं जिस जगह पर आप टेक्स्ट से रिलेटेड कोई काम कर रहे हैं। जैसे जैसे आपके टेक्स्ट का कलर बदलना, आपके टेक्स्ट का साइज़ चेंज करना, या आपके टेक्स्ट का जो है फ़ॉन्ट वगैरह का स्टाइल जो है वो चेंज करना, जिसको हम यहाँ पे फेस कहते हैं। तो जब भी आप कोई पैराग्राफ वगैरह लिखेंगे, अगर आपको उस पर कलर वगैरह लगाना हो तो उसके लिए हम यहाँ पे फ़ॉन्ट टैग का यूज़ करते हैं। कैसे करते हैं? जैसे यहाँ पर मैं ये चाहती हूँ कि मैंने यहाँ पर एक टॉपिक लिखा और इस टॉपिक को जो है वो हम किस तरीके से कलर वगैरह करेंगे। तो यहाँ पर हमने टॉपिक दिया internet technology and web web design. अब अगर आप यहाँ पे पैराग्राफ का टैग लगा देंगे, हम पहले पैराग्राफ टैग समझ चुके हैं, पैराग्राफ टैग कैसे काम करते हैं, हमने अपने पिछले वीडियोस में बात की थी। चलो इस फाइल को हमने सेव किया, यहाँ पर डेस्कटॉप पर फाइल पड़ी हुई थी तो हमने उस फाइल पर जाकर डबल क्लिक करके गूगल क्रोम पर जाकर उसको खोल दिया। अब यहाँ पर देखिए आपको ये लिखा हुआ दिख रहा है internet technology and web design. ये अभी जो मैंने नोटपैड की फाइल खोल रखी है वही आपका ब्राउज़र खुला हुआ है। अब इस पर सिंपल ये फॉन्ट आ रहा है, सिंपल हमारा जो टेक्स्ट है वो लिखा हुआ है, कोई कलर वगैरह कुछ नहीं आ रहा। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, अगर आप चाहते हो कि आपको सबसे पहले इसका स्टाइल बदलना है, जैसे हम यहाँ पे क्या करते हैं तो इसके लिए हम यहाँ पे फॉन्ट का स्टाइल, जिसे हम कहते हैं ना स्टाइल, बट यहाँ पे स्टाइल नहीं लिख सकते आपको। अगर आप ये internet technology and web design लिखा हुआ है, इस टेक्स्ट का अगर आप स्टाइल बदलना चाहते हैं, जैसे कैलिब्री में लगाना चाहते हैं या आप चाहते हो टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट में ये लग जाए, तो उसके लिए यहाँ पर आपको लिखना होता है फॉन्ट फेस। याद रखिएगा स्टाइल नहीं लिख सकते, यहाँ पे फेस लिखते हैं। और डबल कोटेशन के अंदर आपको उस फॉन्ट का नाम लिखना है। तो आपको अगर याद है तो लिख सकते हैं आप यहाँ पे नोटपैड में फॉर्मेट में फॉन्ट पर जाकर यहाँ पर आपको ये पूरी फॉन्ट की गैलरी मिल रही है, यहाँ पे जाके आप कोई भी फॉन्ट का नाम देख लें और वहाँ जाके बिल्कुल वैसा ही टाइप कर दें। तो जैसे कि यहाँ पे हम आए, अभी आपने देखा कि मेरा जो फॉन्ट है वो नॉर्मल आ रहा है बिल्कुल। देखिए यहाँ पे एक काम करते हैं, यहाँ पे मैं अपने फॉन्ट का स्टाइल यानी कि फॉन्ट फेस है वो दे देती हूँ चिलर, यानी कि मैं चाहती हूँ जो मेरा फॉन्ट स्टाइल है वहाँ पर वो दिखाई चिलर फॉन्ट फेस में। तो यहाँ पर आकर हमने रिफ़्रेश किया और अगर हम थोड़ा सा साइज़ बढ़ा के यहाँ देखें तो देखिए मेरे फॉन्ट का स्टाइल थोड़ा सा चेंज आ रहा है। यहाँ पे जो internet technology and web design जो लिखा हुआ है वो थोड़ा सा अलग तरीके से आ रहा है, यानी कि जो चिलर फॉन्ट है वो इस तरीके से यहाँ पे दिखाता है।
इसके बाद यहाँ पर अगर आप चाहो तो कोई और भी लगा सकते हो, जैसे मैंने इधर एक लगा दिया, यहाँ पे टाइम्स न्यू रोमन, ये भी क्या है, ये एक फॉन्ट होता है, फॉन्ट का नाम है। तो यहाँ पे आके हमने फिर से रिफ्रेश किया, ये देखिए ये इस तरीके का फॉन्ट होता है यहाँ पे। तो जब भी आपको टेक्स्ट वगैरह का स्टाइल बदलना हो, उसका फॉन्ट चेंज करना हो, तो आप यहाँ पे फॉन्ट फेस लिख सकते हैं। अगर आप नहीं लिखना चाहते हैं तो नॉर्मली आप फॉन्ट के साथ इसको यूज़ कर लो। याद रखिएगा अगर आप ये नहीं लिखेंगे तो भी आपका फॉन्ट जो है वो नॉर्मल चेंज हो जाएगा। हाँ, ये पर्टिकुलर किसी फॉन्ट बताने के लिए यहाँ पे फॉन्ट फेस का यूज़ किया जाता है। तो देखिए आपको ऐसा दिखाई देगा यहाँ पे। फॉन्ट फेस के बाद यहाँ पर बात आती है फॉन्ट के साइज़ की। जैसे आपने कहा कि आपको इसका साइज़ वगैरह चेंज करना है फॉन्ट का, तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे लिखेंगे font size is equal to double quotation के अंदर आपको कितना साइज़ चाहिए। पहली चीज़ ये याद रखिएगा कि हम आ, जो फॉन्ट टैग है इसमें सिर्फ वन से लेके सेवन तक ही फॉन्ट साइज़ बढ़ा सकते हैं, उससे ज़्यादा आप नहीं दे सकते। आपको सिर्फ एक से लेके सात फॉन्ट साइज़ तक ही यहाँ पे मिलता है। तो जैसे मैंने यहाँ पे दे दिया थ्री एंड यहाँ पे मैंने सेव किया और अपने ब्राउज़र पर जाकर यहाँ पर हमने रिफ़्रेश किया तो फॉन्ट साइज़ ऑलरेडी इतना दिखा रहा है। चलिए थ्री पे कुछ नहीं हुआ तो एक काम करते हैं, हम यहाँ वन करके देख लेते हैं कि वन में जो है वो कितना आपको दिखाएगा। यहाँ पे गए, देखिए वन में थोड़ा कम हो गया। तो ये क्या है, यहाँ से आप साइज़ दे सकते हैं कितना, वन से लेके सेवन तक। उसके बाद अगर आपको इस टेक्स्ट का कलर वगैरह चेंज करना है, जैसे मैंने आपको बॉडी टैग के अंदर बताया था, बॉडी टैग में आप कलर वगैरह लगा सकते हैं, लेकिन बॉडी कलर, बॉडी टैग में जो हम कलर देते हैं वो पूरे पेज के लिए होता है। अगर आप चाहते हो कि ये लाइन जो है ये हमने लिखी हुई है ये किसी अलग कलर से आई, जो सेकंड लाइन लिखेंगे किसी अलग कलर से आई, तो उसके लिए क्या करते हैं, उसके लिए फॉन्ट टैग का यूज़ करते हैं हम। तो यहाँ पे आ जाइए आप, आपने यहाँ पे लिखा कलर इज इक्वल टू और डबल कोटेशन के अंदर आप कलर का नाम दे दीजिए। जैसे मैंने यहाँ पे दे दिया रेड, मैं चाहती हूँ जो मैंने ये पहली लाइन लिखी हुई है ये रेड कलर से यहाँ पे शो हो जाए। तो हमने जैसे ही रिफ्रेश किया, ये देखिए रेड कलर से आ गई। अगर इसी लाइन को चलिए मैं इसको कॉपी पेस्ट कर लेती हूँ और यहाँ पर आकर हमने जो है अगले लाइन पे दे दिया और इसको ऐसे ही सेव करा दिया। तो ये क्या होगा, ये देखिए आपका जो कलर होगा यहाँ पे ये रेड आ रहा है। रेड क्यों आ रहा है आपको आपको पता है ये दोनों रेड इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पर फॉन्ट टैग बंद नहीं किया, इसीलिए आप जितनी बार भी लोगे वो यही कलर आता रहेगा। तो चलिए पैराग्राफ के बाद मैं इसको बंद कर देती हूँ फॉन्ट को, मुझे सिर्फ एक ही लाइन को कलर करना था। और ये देखिए अगली लाइन नॉर्मल और यहाँ पे आपको कलर दिखा रहा है ब्लैक। तो इस तरीके से आप फॉन्ट कलर दे सकते हैं, फॉन्ट का साइज़ अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं वन से सेवन तक। और फॉन्ट का कोई भी आपको फेस पसंद हो, फॉन्ट का कोई भी स्टाइल, जैसे मैंने कैलिब्री लिया है, चिलर लिया है, कोई भी, तो आप वो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपको अगली लाइन पे कोई कलर अलग लगाना है तो आप यहाँ पे अलग से दे सकते हैं। जैसे मैंने इसको यहाँ से उठाया और यहाँ पे आके मैंने इसको रखा और इसका कलर चलो दे देते हैं हम ब्लू। इधर हमने सेव किया, देन ब्राउज़र पर आकर रिफ़्रेश किया, ये देखिए इसका कलर ब्लू ब्लू आ रहा है यहाँ पे। तो इस तरीके से क्या है, इस तरीके से हम अपने वेब पेज पर फॉन्ट टैग का यूज़ करते हैं और फॉन्ट टैग के ये एट्रीब्यूट होते हैं, फॉन्ट साइज़, फॉन्ट कलर और यहाँ पे फॉन्ट फेस। तो आप सब भी ये टैग यूज़ करके देखिए फॉन्ट किस तरीके से काम कर रहा है, फॉन्ट का पूरा टैग। नेक्स्ट वीडियो में जो है वो हम कुछ और टैग्स के बारे में बात करेंगे।